नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारियाँ लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक भी साबित होते हैं। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो में देखते हैं क्या है खास। तो दोस्तों, इस वीडियो में ये है खास कि आप अपने शरीर को या अपने फेस पे ग्लो कैसे लाएँ, अपने शरीर को गोरा कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, आज के ज़माने में हर कोई गोरा होना चाहता है। तो दोस्तों, आज के ज़माने में लोग ऐसे ऐसे प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं जो उनकी स्किन पर इफ़ेक्ट भी कर जाते हैं, जो बहुत ज़्यादा नुकसान भी कभी-कभी उन्हें कर जाते हैं। पर दोस्तों, हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताते हैं जिनसे आप अपनी स्किन, त्वचा गोरा भी कर सकते हैं और आपकी स्किन को मुलायम भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप महंगे महंगे प्रोडक्ट इस्तेमाल कर कर परेशान आ चुके हैं और आपको फिर भी कोई रिजल्ट नज़र नहीं आ रहा, तो दोस्तों आप हमारे बताए गए घरेलू उपायों का इस्तेमाल कर अपने स्किन में ग्लो लाएं और उन्हें मुलायम और खूबसूरत बनाएं। तो चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। मैं आपको कुछ बताती हूँ इस वीडियो में घरेलू उपाय जिनका आप इस्तेमाल कर अपनी स्किन को करें ग्लो। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करती हूँ शहद की। शहद त्वचा के लिए एक टॉनिक का काम करता है। शहद खाने से और लगाने से स्किन ग्लो करने लगती है। स्किन को गोरा बनाने के लिए एक छोटा चम्मच शहद लें, इसे चेहरे पर लगाएं और उसे हल्के हाथों से मसाज करें। जी हाँ दोस्तों, उसे कुछ देर के लिए सूखने के लिए छोड़ दें और उसके बाद चेहरा धो लें। ऐसा कम से कम दिन में दो बार करना है। दो हफ्ते में ही आपको अपने चेहरे पर रंग साफ लगने लगेगा और आपके चेहरे पर एक खिलखिलाकर रंगत ही बाहर निकल कर आएगी। जी हाँ दोस्तों, संतरा भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। संतरा विटामिन सी से भरपूर होता है। इसे स्किन पर लगाने से बहुत अच्छा माना जाता है। संतरा खाने और लगाने से त्वचा बहुत अच्छी होती है, त्वचा का रंग निखरने लगता है। और इसे संतरे के जूस को अपने चेहरे पर लगाएं और उसे थोड़ी देर सूखने दें और उसके बाद अपना चेहरा धो लें। यदि चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो संतरे के छिलके का प्रयोग करें। संतरे के छिलके को छांव में रखकर सुखाकर उसका पाउडर बना लें। यह पाउडर एक चम्मच कच्चे दूध में मिलाकर चेहरे पर लगाएं और अपने रंग में बदलाव लेकर आएं। तो दोस्तों, इससे आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ग्लो भी करने लगेगा और आपका कलर भी फेयर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कच्चे दूध का प्रयोग भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह हमारी त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। जी हाँ दोस्तों, त्वचा के लिए ये टोनर का काम करता है। जी हाँ दोस्तों, कच्चे दूध की मसाज करें अपने चेहरे पर। याद रहे, आपको हल्के हाथों से मसाज करनी है और उसे सर्कुलर मोशन में मसाज करें और उसके बाद थोड़ी देर सूखने के लिए उसे छोड़ दें कि वह आपकी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। तो दोस्तों, सूखने के बाद उसे धो लें और आपका चेहरा चमचमा कर बाहर निकलेगा। आपका चेहरा एकदम ग्लो करने लगेगा और एकदम मुलायम भी हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पपीता भी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित हुआ है। तो चलिए अब हम आपको पपीते के कुछ खास उपाय बताते हैं, कुछ ऐसे नुस्खे बताते हैं जिनसे आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। दोस्तों, वैसे तो पपीता की तासीर को गर्म माना जाता है, लेकिन वह स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए होता है, इसलिए पपीते को खाने के साथ ही इसे लगाने से भी बहुत ज़्यादा लाभ होता है। स्किन को गोरा बनाने के लिए पपीते के टुकड़े को पीस लें और उसे गाढ़ा पेस्ट अपने चेहरे पर लगाएं। एक घंटे तक यह पेस्ट अपने चेहरे पर लगा रहने दें, फिर इस चेहरे को धो लें। यह नुस्खा नियमित रूप से दोहराने से आपका रंग गोरा होने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इतने छोटे-छोटे उपाय आपकी त्वचा को कर देते हैं एकदम गोरा और सुंदर और एकदम निखार देते हैं। तो क्यों ना आप भी इन सब का इस्तेमाल कर अपनी स्किन को बनाए गोरा और निखरा हुआ एकदम से। तो चलो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौट कर आऊँगे एक नए टिप्स, एक नए नुस्खे के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और शेयर भी जरूर करिएगा।